Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करी हूँ कि मैं किस तरह से होममेड Rose Water बनाती हूँ अपना फेस वॉश करने के लिए या फिर एज अ टोनर यूज़ करने के लिए। वैसे तो मार्केट में काफ़ी सारे टोनर्स आपको मिल जाते हैं, बट जो होममेड है ओरिजिनल गुलाबों से जो हम अपने हाथों से बनाते हैं तो वो बिल्कुल ओरिजिनल होता है और उसमें किसी भी तरह के कोई प्रिजर्वेटिव्स वगैरह नहीं होते। हाँ, ये बात है इसकी कि आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर सकते। तो अगर आपके आसपास या फिर घर में देसी गुलाब है, स्पेशली देसी गुलाब का जो Rose Water बनता है वो सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। उसमें बहुत अच्छी महक भी आती है एंड वो बहुत अच्छा इफेक्ट करता है आपके फेस पर। तो मेरे आंगन में है कुछ देसी गुलाब, मैंने ये वाले रेड रोजेज इस्तेमाल किए हैं। ये बिल्कुल देसी है, इनमें बहुत अच्छी महक है। तो ये सारे ही मैंने वन बाय वन पूरे कलेक्ट किए हैं, ये सब फ्रेश है। तो सारे आप सबसे पहले कलेक्ट कर लें एंड उसको अच्छी तरह से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आपको इनकी पत्तियां अलग कर लेनी है। बहुत ज़्यादा भी गुलाब आप कलेक्ट ना करें क्योंकि ये ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं रह सकता, इसलिए मैं भी कम से कम एक बॉटल बना लेती हूँ इसका। कोई भी टोनर की बॉटल में मैं इसे फिल करके रख देती हूँ। मैं इसे अपने फेस वॉश करने में इस्तेमाल करती हूँ, बहुत अच्छा ग्लो आता है। एंड रात में सोने से पहले भी इसे फेस पर अच्छे से स्प्रे करके सो जाए तो चेहरा बहुत ही अच्छा हो जाता है। एंड इसमें जितने भी रोज़ेस की गुडनेस है वो आपके फेस तक पहुंचती है, स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो वॉश करने के बाद आपको एक पतीला लेना है, उसमें डालना है थोड़ा सा पानी और उसके बाद इसमें सारे ही पेटल्स आप डाल दें। बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसे गैस पर रख देना है। पाँच से दस मिनट लगते हैं इसे। आप देख सकते हैं पेटल्स का जो कलर है वो पूरा पानी में उतर गया है और जो पेटल्स है वो बिल्कुल लाइट कलर के हो जाते हैं, बिल्कुल वाइट जैसे ही हो जाते हैं लगभग। तो आप देख सकते हैं पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और जितनी भी पेटल्स का रंग है वो पानी में आ चुका, पूरी गुडनेस इसकी पानी में उतर चुकी है और बहुत ही अच्छा महक रहा है पानी। जैसे ही पंखुड़ियों का कलर चेंज हो जाए तो आप गैस ऑफ कर दें, इसे ठंडा होने दें। उसके बाद आप इसे छान कर कॉटन बॉल से इस्तेमाल कर सकते हो या तो फिर किसी टोनर की बॉटल में फिल करके आप इसे ऐसे स्प्रे भी कर सकते हो। फेस वॉश करने के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। फेस वॉश करने से पहले आप इससे पहले अपने फेस पर स्प्रे कर लें, उसके बाद थोड़ा सा फेस वॉश लेके अच्छी तरह से मसाज करें। कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपका फेस ग्लो करेगा डेफिनेटली एंड बिल्कुल प्योर है, इसमें किसी भी तरह की कोई मिलावट नहीं है, कोई केमिकल्स नहीं है। तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कीजिए एक बार और मुझे ज़रूर बताइए कि आपके चेहरे पर इसने किस तरह से वर्क किया एंड आपका Rose Water कैसा बना। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching.